नमस्कार दोस्तों जी के अर्जन सार यूट्यूब चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है उत्तर प्रदेश PCS 2007 मेंस का ये साल पेपर है नोटिफिकेशन आपके मॉवाइल पर सबसे पहले पहुंचे तो चलिए वीडियो प्रारंब करते हैं तो अगामी होने वाले एक्जाम के लिए प्रकार से रिवीजन क्लास का सकते हैं इसको जो 12 जुन को एक्जाम ने धर्ट के गए 2022 PCS प्री का तो चलिए वीडियो प्रारं करते हैं हागर आप लोग इससे पिछला एनि उत्तर प्रदेश के PCS प्री और मेंस GS का पेपर देखना चाहते हैं साल्ब तो उसका जो है एक प्लेलिस्ट बना हुआ जिसका नाम है उत्तर प्रदेश PCS और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं जितने भी बिगतवर्स के पेपर हुए हैं लोग सवायों के उसमें आपको साल्ब देखने को मिलेगा GS पेपर का तो चले वीडियो प्रारम करते हैं तो 2007 का यह पेपर है EPPCS मेंस का GS फर्स्ट पेपर और सिकेंट पेपर भी इसका अप्लोड होगा इसके बाद तो इसमें करेंट का कोशन आपको छोड़ दे रहा हैं इस अब करेंट का है 5,6,7,8 यह देखें हो सकता है इसमें निमलिकी तीग में से कौन सही सुमेलित नहीं है पंकज अडवानी यह जो निशाने बाजिस है यह सही सुमेलित नहीं है यह सब करेंट का है यह 10,11,12 नमर देखेगा एक फसल पढ़ाली जिसके अंतरगत फसलों को रोपन के किये गए पेड़ों की कतारों के बीच के अस्थान में युगाए जाता है कहलाती है इसको क्या कहा जाता है इसको कहा जाता है एले क्रापिंग कुश्चन नमर 13 है जिपसंग की अधिक मात्रा आव सकता होती है तो अधिक मात्रा किसमें आव सकता होती है यह होती है धान की फसल में किसमें होती है धान की फसल के लिए कुशन नमबर 14 है भूमी में उपलब्द जल की उपरी सीमा निकाली जाती है तो भूमी में जो है उपलब्द जल की उपरी सीमा निकालीज जाती है एक बटा दो बार पर ये आरहर का जन्मस्थान भारत वर्ष में कोश्चन этого MP1, कहां पर एक एक वास्था है कहां पर है ये पंत नगर उत्तर dijo में ये कुश्चन नमबर 17 है हिरोईन प्राप्त होती है तो अफिम पोस्ता से कुश्चन नमबर 18 है भारत में स्वाबीन का अग्राणी उत्पादक है तो वह है मद्ध परदेश कुश्चन नमबर 19 है वरुणा प्रजाती है तो वरुणा किसकी प्रजाती है सरसो की है कुश् और कारण से कथन दिया है भारत में पसिम बंगाल मचली का सबसे बड़ा उत्पादक है तो सही है पसिम बंगाल के सागर के टट पर किनारे मतस उद्यक सुभीक्सी तेवी से यह यह तोनों से यह किसा ब्याख्या भी करते है तो इसका राइटेंसर होगा यह कुशन नंबर आ खेल समागरी है तो वह है समागरी आती है कहां से जालांधर से आती है कुशन नंबर 24 है किस बैंक ने सरपर्थम चीन में अपनी साखा खोली है तो वह खोली है कहां पर स्टेट बैंक आफ इंडिया चीन में पहली बार यह साखा खोली है तो अपनी सरपर्थम चीन में साख साइन्स के एकरन के बाद एक नई इकाई कर नाम नई इकाई किस नाम से जाने तो वह है Indian Airways पूर्शन नमर 26 है सहकारी इकाईयों की दसा में किस छेत्र को विकास की उची दर प्राप्त विए तो वह है चीनी छेत्र को कोशन नमर 27 है विश्व बैंक का मुख्याले है कहाँ पर वासिंगटन में कोशन नमर 28 है इनसाइड ट्रेडिंग सम्बंधिते की से तो ये है शेर बजार से कोशन नमर 29 है मिस्रित अर्थवेश्था का क्या असे है तो इसका असे सरवजिनी के अमनिजी छितरों का सह अस्तितव कोशन नमर 30 है भारत में डीजल लोको मोटी इंजन का कर खाना इस्तित है कहाँ पर ये है वारानसी में अद्रिस निर्यात का अर्थ है तो अद्रिस निर्यात का अर्थ होता है तो यह सेवाओं का निर्यात कोशन नमर 32 है 20 सुबे पार संगठन का मुख्याले कहां पर है जेनेवा में है कोश्चन नमबर 33 है जॉन पूर सर के अस्थापना किस ने किय थी तो ये किया था फिरोसा तुगलगने कोश्चन नमबर 34 है 2001 की जनगर्णा के अंसार उत्तर परदेश का जनसंख्या घनत तो है 689 परती वर किलोमेटर कोश्चन नमबर 35 है उत्तर परदेश में निलुकित में से कौन से जन जाती सरवाधिक जनसंख्या वाली है तो वह है थारू है कोश्चन नमबर 36 है उत्तर परदेश में है तो असी लोग सभा की सीटे है कोश्चन नमर 37 है ओबरा ताप विद्धूत केंदर के स्थापना की इस देश के सयोग से विए तो ये सोवियत रूस के सयोग से कोश्चन नमर 38 है 2001 का दिया है उसे 2011 का पूछे का इस बार एक कभी देख लिए ये कभी कई पूराना पूछ देता है 2001 की जनगर्णा के अंसार उत्तर प्रदेश में मैला साचरता कितनी थी तो ये था 42 दस्मलों दो दो प्रतिसत दो जारीगारा में यहां पर देखिए 69 दस्मलों तीन है कोस्टर नमबर 49 है उत्तर प्रदेश का सबसे उचा बांध कौन सा है राम गंगा बांध कोस्टर नमबर 40 है उत्तर प्रदेश में इरेनियम वपलब्द है कहां पर ललितपूर जिले में कोस्टर नमबर 41 है फिरोजाबाद की सुत पादन के लिए मसूरत चूड़ियों के אל लिए कोस्टर नमबर 42 है उत्तर प्रदेश में निन में से कौन से कौन सा इक निमनिकीत में से कौन सा उत्तर पर ओंगीत नहीं है तो भोलामारु जहें लोग गीत नहीं इसके अलावा बीरहा कजरी रसिय dalam के आते हैं कुछ्टर से अर्क सब्रेश स्याच लम्लक लगता ह उपोषण उद्यान संस्थान कहां परिस्तिते तो ये भी है लखनों में कुश्चन नमबर 46 पराते हैं भारतिय उप महादीप में किरिसी की प्राचिनतम साचे कहां से प्राप्थ हुएं तो ये हुए मेहर गड से कुश्चन नमबर 47 है रिगवैदी काल में निस्क किस अंग का वुसर था ये है गला का कुश्चन नमबर 48 है उत्तरवैदी काल में निमलिखित में से किनको आरे संस्क्रिती का धूर समझा जाता था तो वो था कूरू और पंचाल कोश्चन नमर 59 है निम्लिकित में से किस ने गिरनार छेतर में जल संसाधन बयोस्था के लिए स्वर पर्थम पहल की तो वो था चंदरगुप्त मौरे ने कोश्चन नमर 50 है लुम्बनी गोतम बुद का जनमा स्थान था इसका समर्थन किस के एक अभिलेक से होता है तो वह है असोक के अभिलेक से कोश्चन नमर 51 है निम्लिकित में से किस गुप्त राजा का एक अनने नाम देव गुप्त था वह है चंदरगुप्त दुतिय कोश्चन नमर 52 है गोबिंद चंदर गढ़ालवाल की रानी कुमार देवी ने धर्म चक्र जिन बिहार कहां बनवाया था तो यह बनवाया था कहां पर सारनाथ में कोश्चन नमर 53 है निम्लिकित में से किस गुप्त राजपूत राजा संगीत पर एक पुस्तक के लेखा के रूप में जाना जाता है तो वह है राणा कुमभा कोश्चन नमर 55 है दिली का कौन सा सुल्तान मंगोल निता चंगेज खां का समकालिन था तो वो था इल्थू तमीश कोश्चन नमर 56 है भूर आजस्व प्रसासन के छितर में सीर साय मकबर के मद्य निम्लिकित में से कौन नेरतर की कड़ी है तो वह है टोडर मल कोश्चन नमर 57 है मात्र एक मुठी बाजरे के चक्कर में मैंने अपना समराज खो दिया इस कथन को आप किस मद्यकालिन सासक से समंध करेंगे तो वो मद्यकालिन सासक था सेर सा सूरी कोश्चन नमर 58 है किसके समय में मराठा राजा नाचीज हो गया और पिशववास्तिक सासक बना तो वो था बाजी राख प्रथम कोश्चन नमर 69 है जहांगीर ने टामस रो को कहां मिलने का उसर दिया ये मिलने का उसर दिया था अजमेर में कोश्चन नमर 60 पर आते हैं निमलिकित में से कौन एक संगित बाद बजाने में और अरंजेब की दस्ता थी तो वह है बीड़ा कोश्चन किस पुत्र ने विद्रोह करके राजपूतों के विरुद्ध अपने पीता की इस्तिती दुरुबल किरती थी तो वह था अकबर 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 इसका नाम था कुश्चन नमर 62 है ब्यापार के लिए भारत आने वाले एरोपिय लोगों में कौन प्रथम थे पुर्थम कौन थे तो वह थे पुर्थगाली कुश्चन नमर 63 है 1843 के एक्ट पांच के किस बात को गैर कानूनी बना दिया गया तो वह है गुलामी कुश्चन नमर 64 है निमलिखित में से कौन आसम में 1857 की क्रांथी का नेता था तो वो था दिवान मनिराम दत कुछ्ष्ट नमर 55 है निम्लिखित में से किस एक्ट के द्वारा भारत का सासन इस्टिडिया कम्पनी से राज मकुट के अधिकार में चला गया तो वह है गौर्मेंट आफ इंडिया एक्ट 888 अंठावन को से नमबर चाचट है भारतिय राष्टिय कांग्रेश की प्रथम बैठा कहां वही थी यह वही थी बंबई में को से नमबर शर्षट है 1887 के दसक में इंडियन मीरर अखबार का प्रकासन कहां से होता था यह होता था कलकत्ता से इसे में इसका नाम कूल काता है कोस्टर नमबर 68 पर आते हैं सुरेंदर नाथ बनरजी द्वरा स्थाफित उस संगठन का नाम बताए जिसका 1886 में इंडियन नेशनल कांग्रेश में बिले हो आते हैं उसका नाम था इंडियन एसोसियेशन कोस्टर नमबर 69 है निमलिखित में से किस ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट परवर्तन किया तो वो था लाड लिटन कोस्टर नमबर 70 है भारती राश्टी कांग्रेश के सूरत अद्वेशन 1907 का अध्याच कौन था तो वो था आर्वी घोज कोस्टर नमबर 71 है लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी को निमलिखित में से किस ने चलाय था तो वो चलाय थे स्याम जी क्रिश्ण वर्मा ने कोस्टर नमबर 72 है भारत में 1918 में प्रथा मजदूर संक के अस्थापना की तो यह किया था बीपी वाडिया ने 20 कराइट इंशर होगा कोस्टर नमबर 73 है जलियाला बागत्यकांट के व्रूद में वायसरा की कारीकाडी परिशत की सद्चय सत्ता से किसने इस्थिपा दिया था तो यह दिये थे संकर नायर नैं कोस्टर नमबर 74 है महात्मा गांदी के कि चंपारन सत्यागरा का किसने विरूद कर था तो यह किये था एंजी रंगान है कुश्ण नमबर 75 पर आते हैं गदर पत्र का प्रथा मंग निमलिखित में से किस भासा में प्रकासित हुआ यह प्रकासित हुआ था उर्दु में कुश्ण नमबर 76 है बंदी जीवान पूस्तक का लेखा कौन था तो वो था सचिंद्र सन्याल है कुश्ण नमबर 77 है भारती राश्टी का अंग्रेश से संबंधित निमलिखित घटनाओं और विचार करना है और निशे दिये के कुट से आपको सहयं तरते इसका राइट इंस और इसके बाद जो है भारती राश्टी कांग्रेश का कराची अद्वेशन तीसरा यानि ये वाला सही होगा इसमें को स्मेलिद करने वाला चलिए इसको सुमेलिद करते आटात्तर नमबर देखेगा एनिवेसेंट ते ग्रीस आसन आंदोलां से समंधित थी डाक्टर राज इसमें सही है अब यह को सन्नाबर 89 पर निमलिखित में से किसे ने 1935 के अधनियम के बारे में कहा था एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है तो यह कहा थे पंडि जोहाराल नहरुए 1935 के अधनियम को कोशन नंबर 80 है 1940 में रेडिकल डो में क्रोटिक पाल्टी का गठन किया गया था यह किया गया था मन राय द्वारा कोशन नंबर 80 है ब्यक्तिगा सत्याग्रा कि ब्यक्तिगा सत्याग्रा किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था यह किया गया था महत्मा गांधी महात्मा गांधी द्वरा प्राराम्व किया गया था इसे प्राराम्व पुचा है देखते का सत्याग्रा कोश्ण नमबर 82 है निमलिकित में से किसने गांधी जी के आंदोलोनों का राजनेतिक फिरोती कहा था यह कहते लाड लिन लिथगों ने कोश्ण नमबर 83 है मुस्लिम लिग ने सीधी करवाई दिवस कम मनाया तो यह मनाया तो सूलो अगर्स तो निस सो चीयालिस को कोश्ण नमबर 84 है स्वतंतरत काल में घटित निमलिकित गटनाओं को व्यस्तित करना है तो सबसे पहले इसमें जाता खुर्चेव भुलागिन की भ भाग कर भारत आना और इसके बाद चाओ इन लाइन का भारत में आगमन और लास्ट में गोवा मुक्ति डी इसका राइट एंसर होगा इसमें को को स्वतंतर नमबर 85 है ममल पुरम में रत इसमारकों के निर्माड के लिए निमलिकित में से कौन उत्तर दायत यह है पल्लो को कुछन नमबर 86 है एलिफेंटा के प्राचीनी समारक प्राया हैं इसमें प्राया किसके हैं सैव के कूट से उत्तर चन करना सैव कुछन नमबर 87 है निमलिकित मंदिरों में से किसे सैलेक्रित अस्थापत्य का आस्चर ही माना जाता है तो वह है कैलास मंदिर एलोराकवा कोशन नमबर 88 है निमलिकित में से किस अस्थान के खंडार विजयनेगर की प्राची राधानी का प्रतिनिधित तो करते हैं तो वह है हमपी कौन है हमपी कोशन नमबर 89 है निमलिकित में से कौन सा यूग में सुमेलित नहीं है इसमें जो है सेख निजामुदी नवलिया का मस्थाने तो वह नान काना पाकिस्तान में यह कुश्ण नमबर एक क्यानबर देखिएगा महाराजा जैसिंग धुति ने बेद सालाओं कहां बनवाई थी दिल्ली जैपुरू जयन वरांसी सभी जगह यह बनवाया गया था यह कुश्ण नमबर बानबर है निम्लिखित में से किसने महाराष्ट के गणपती उस्थो का ऐसा काया कल्प किया कि वह एक राष्टी उस्थो हो गया और उसका स्वरूप राजनेतिक हो गया तो वह थे बाल गंगा धर इलक कुश्ण नमबर तीरानबर है भारत की प्राचीन कला प्रंपराओं को पुनर जीवित करने के यह थे दादा भाई नरोजी के संस्क्रीट के पर्थम विशुविद्याले पीठ के स्थापना सरपर्थम कहां होई थी यह हुए थी जर्मनी में को संबर चानबर है नेमलिखित में से किस ने कहा इस्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों का एक निगाह से देखूं इसलि प्रदसित केया गें तो वो देवता का नाव है बल राम कोस्टन नमब्र 99 निम्लिफित मेंं से कौं सा सुमेलित नहीं है छोठ है निनानबेर है निलिखित में से कौन सा वर्ष दिसंबर 2009 में सक संबत का वर्ष होगा तो वह है 1931 भारत का सबसे छोटा दसलाखी नगार है तो वह है राज कोट कोश्ण नमबर 101 है छोटा नाकपुर पठार का सरवादिक घनाबसा जीला धनबाद क्यों है तो उप्रोग सभी हो जाएगा उपजाव मिट्टी दामोदर से निकली गए नहरों के सिजाए कि सुपदा कोईला लोहा अवरग तामा इत्यादी का पाई जाना खनन उद्यों के सभी हो जाएगा इसमें कोश्ण नमबर 102 देखिएगा भारत की जनगाणा के निमलिखित मेंसे किस वरग के लगु नगरों के सेड़ी में समलित किया आते हैं तो वरग पहले तीन इसके बाद चार पांच और छे कोश्ण नमबर 103 है भारत में सरवाधिक नगर जिन में से मल के कुश्ण नमबर 104 है निमलिखित मेंसे किस महा सागर के टटी छेतर को ज्वाला परधी कते हैं ति यह कहा जाता है प्रसांत महा सागर को कोश्ण नमबर 105 है उत्तर प्रदेश में आप्रेशन ग्रीन कब लागों किये गय था तो जुलाई एक जुलाई 2001 को कोशन नमबर 106 है संसार के किस देश में सनच्छित भूमी का सरोत्तम तंत्र है सुटीजर लेंड है इसका कोशन नमबर 107 है भारत में सरवाधिक छारी छेतर पाई जाता है उत्तर पर्देश में कोशन नमबर 108 है भारत में हाथी परियोजना की सुरात कभ भीती तो 1972 में हाथी परियोजना कोशन नमबर 109 है निमले कितमे से कौन सा एग में सही सुमेलित है तो वह नोक्रेक में घाल है कोशन नमबर 110 पाते हैं 2021 की जनगर्णा के अनुशार भारत में इस्तिरी पूर्ष अचर्टा है इस्तिरी पूर्ष अनुपाथ है तो वह है 940 1400 समद्र नो सोच दर लिए की जनगर्णा के अधार पर किस राजिम मुस्लीम वाधि सर्वाधिक है तो वह है उत्तर पर्देश में कुस्स्टन नमबर 11 लिंग अनुपास उस्तम है तो 36 गड़ वह राज इसने 2001 के दवरान है अब यहां 1901 दिया है तो इसमें हम बनाया गया है 2001 से ग्यारा के दवरान नियुंतन जंसन के बिर्धी अंकित के गए तो वह है नागा लाइंड इसको लिखेगा नियमित जंगारना की स्वर्स की गई तो नियमित जंगारना की गई थी अफगानेस्तन को इरान पाकिस्तान को वे अब ह३ Otran spoke about 161 6th मैं नियमिकित देसों मेंट की आ कि व्युक्यत प्रजेशन स्वर्स 9 2 1 3 2 3 3 100- समुझाल एक गई जंडरिया समंद्र पत्तन है का त यह ये मिस रखा है Question number 119 है निमलिकित दच्छेने से आँ देशों में किसका जन सक्क्या गनातो सरवादिक है तो वह है भारत का है भारस की खाड़ी सीमा नहीं बनाती है तो ओमान से नहीं बनाती है Question number 121 है निमलिखित मेंसे कौन सा देश विश्व की तीसरी सबसे बड़ी आर्थबरस्ता है वह है जापान भुम्रेधर रेखा गुजरती कहां से किन्या से होकर कोस्टन नमर्ण केर से निमलिखित मेंसे कौन सा सही यूग में सुमेलित है तो एताबा-एरीजोना कोस्टन प्रांस को जोडती है तो है स्टेट आफ डोर किस देश या समूख में मक्का मुख्य भोजन के रूपे प्रियोग होता है तो वह है मध्ध अफ्रिका में कोश्चन नमबर 128 है भारत का सबसे बड़ा बंदरगा है मुंबई कोश्चन नमबर 137 है संकोस नदी बनाती है संकोस नदी बनाती है असम और पसिम बंगाल के बीच कोश्चन नमबर 137 है पीर पंजाल स्रेणी पाई जाती है तो वह जमू कस्मीर कोश्चन नमबर 131 है उत्तर परदेश का निमलिखित में से कौन सना का राष्टी है महा मार्क टूद और जोड़ा नहीं जाता है तो लखनौ है कोश्चन नमबर 132 है निमलिखित नदियों में से कौन अध्यारोपित नदी का उदाहरा नहते हुआ है कोश्चन नमबर 133 है निमलिखित कारकों में उत्तरी भारत में से दच्छनी भारत में चीनी उद्यों के अस्थानिक अस्थांत्रान में सहयता की इसमें तीनू हो जाएगा इसमें गन्या के प्रतियेकर उस्तम मुतपादन गन्या के सरकरा का दिखोना पेराई का लंबा कोश्चन नमबर 136 है निमलिखित में से कौन सुन नदी का वास्तविक स्रूत है तो साडोल जी लेके अमर कंटक से निकलती है सुन नदी कोस्चन नमबर 136 है चालू हुनेवला आडविक जो सन्यांतर है उसके बारे में तो कोण सैस्रमिलिट नादवरी में चालू की एmachen था परमाण़ वठती है भारत में रबड उद्योग इस्तित है भारत में जो है रबड उद्योग इस्तित है कहा पर बंगलोर में कोस्टन नमर 140 है करेंट का है 142 करेंट 43 करेंट 44 करेंट का है इधर सब करेंट का एक कोस्टन लग रहा है यह इसके देखें बीबीत करेंगे लोग सबाके 10 बनने वाले पर्थम महिला देश्ट मीरा कुमार इधर सब करेंट का कोस्टन है यह सब करेंट का कोस्टन 150 नमबर यह था कोस्टन आपका जो है इसमें आपको सम्मिधान का और साइंस का कोस्टन नहीं मिलेगा क्योंकि फर्स्ट बार सिकेंट पेपर इसका अपलोड करेंगे तो इसमें साइंस और सम्मिधान का देखने को मिल आया होगा पसंद है इसको लाइक करें अपने दोस्तों के आधिक सदिक सेयर करें धन्यवाद दोस्तों जैहिंद वंदे मात्रम